नमस्कार निशामधुलिका.com में आपका स्वागत है आज हम मौट की डाल बनाएंगे इसे मटकी की डाल भी कहते हैं यह राजिस्तान की खास डाल है तो आएए मौट की डाल बनाना शुरू करते हैं मौट की डाल बनाने के लिए हमने आधा कप मौट अच्छी तरह साफ करके दो करके पानी में 7-8 घंटे बिगो कर ले ली है ओवर नाइट भी बिगोए जा सकता है दाल से हमने एक्स्ट्रा पानी हटा दिया तो सबसे पहले हम दाल को बनने के लिए इसे कुकर में डाल देते हैं इसमें हम 2 कप पानी डाल देंगे और यह एक चमच से थोड़ा सा कम नमक है एक चोथाई छोटी चमच हल्दी पाउडर है तो हम आदी हल्दी डाल में डाल देते हैं आदी बचा लेते हैं एक पिंच बेकिंग सोडर डालेंगे इससे डाल बहुत जल्दी उबल कर तयार हो जाती है और टेस्ट भी अच्छा आता है वैसे इस डाल को बीना सोड प्रणाधाली बना सकते हैं थोड़ा सा ज्जादा देर पकाना होगा कुकर को बन करेंगे डाल को कुकर में 1 क्वाइबं से डाल से खुए को दीव्य आग पर पल थाशता सेखं़िक Betी अज़ बन कर डेते हैं कुकर को हम इदार रख देते हैं और प्रेशर कटम होने देते हैं और तब तक हम दाल के लिए मसाला तयार कर लेते हैं और पैन में हम 2 스다음 घी हम घिंगे को गरम होने देते हैं घी घरम हो गया है, आदा चोटी चमच जीरा अडाल देँगे घस धीमी कर देँगे तक कि मसाली जलेना आधा पिंच हींग डालेंगे और जो हल्दी बचाई थी वो भी डाल देता है एक छोटी चमच धनिया पाउडर दो हरे मिर्च बारीक कटे हुए आधा छोटी चमच अधरक का पेस्ट मसाले को हलका सा भूलेंगे यह हमने एक बड़ा सा टमाटर ले लिया है इसे हम पीस कर ड दाल देता है एक चोथा ही छोटी चमच लाल मिर्च डालेंगे आपको तीखी डाल खानी है तो मिर्च अपनी पसंद से जाधा डाल सकते हैं और बच्चों के लिए डाल बन रही है तो मिर्च कम की जा सकते हैं या बिना मिर्च के भी डाल बना सकते हैं मसाले को हम तब तक मसाले से घी अलग ना होने लगे हम दाल को घी में बना रहे हैं दाल को तेल में भी बनाए जा सकता है मसाले से घी अलग हो रहा है मसाला भूनकर तयार है कुकर का प्रेशर खतम हो गया है और दाल भी अच्छी पक कर तयार हो गया है दाल को मसाले में डाल देता है मिला देंगे और इसमें गरम मसाला डालेंगे थोड़ा सा हरा धनिया मिला देंगे डाल को ढखके त doubt दो मिनिट पकने देंगे डाल बनकर तयार है दाल के उपर थोड़ा सा घी डाल देते हैं इससे दाल और वे ज़्यादा टेस्टी हो जाएगी और गार्णिशिंग के लिए थोड़ा सा हरा धनिया और ये जिंजर जूलियन्स मौट की दाल सर्व करने के लिए तयार है बहुत ही टेस्टी दाल बनी है इसे चपाती, नान या चावल किसी के विश्सा सर्व कर सकते हैं और ये दाल बहुत ज़्यादा पाचक होती है इसे आप बच्चों को भी बना कर दे सकते हैं बुजर्गों को भी बना कर दे सकते हैं आप तो खाएंगी बहुत अच्छी दाल बनिये तो आप ये दाल बनाईए खाईए और अपने अनुभब निशामदलिका.com पर शेयर कीजिए एक बार फिर मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ और मेरे चैनल को सब्सक्राइब चरूर कीजिए